उधर विपक्षी दल सीटों का संतुलन बनाने में लगे हुए हैं, इधर ओपी राजभर का अपना दावा है। इनके साथ ही साथ विपक्षी दलों में ईडी पर घमासान मचा हुआ है। बात दिल्ली की कर लेते हैं। दिल्ली के सीएम arvind kejriwal पर ईडी का शिकंजा कसा तो सियासी कोहराम मच गया। arvind kejriwal को ईडी तीन बार नोटिस दे चुकी है, मगर वो पूछताछ में शामिल होने के बजाय नोटिस को गैर कानूनी बता रहे हैं। Kejriwal का Kejriwal आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी उन्हें गिरफ्तार कराना चाहती है ताकि लोकसभा चुनाव में वो प्रचार नहीं कर पाए। जवाब में बीजेपी का यह कहना है कि Kejriwal का सच दुनिया के सामने आ गया, इसीलिए वो छिप रहे हैं।
दिल्ली शराब घोटाला मामले में अब जंग आर पार की है। arvind kejriwal ईडी के समन के जवाब में खुद पूछताछ के लिए नहीं जाते, बल्कि ईडी से सवाल मंगाते हैं और सबसे बड़ा आरोप लगाते हैं कि बीजेपी उन्हें गिरफ्तार करना चाहती है। और जवाब में बीजेपी कहती है कि सत्यता का चोला ओढ़े Kejriwal का किरदार तार तार हो गया है।
अब बीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है। मेरी सबसे बड़ी संपत्ति, मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी ईमानदारी है। झूठे आरोप लगा के, फर्जी समन भेज के ये मुझे बदनाम करना चाहते हैं, मेरी ईमानदारी पे चोट करना चाहते हैं।
दवा और दारू दोनों में घोटाला करके कौन दिखा रहा है? स्वघोषित भारत रत्न विभूषित, जिन्होंने अपने को ही भारत रत्न दे रखा है कट्टर ईमानदारी का। तो मैं कह सकता हूं कि विपश्यना के ध्यान से लेकर और चुनाव प्रचार तक की समस्त नाटकीयता के मध्य कट्टर ईमानदारी का यह किरदार पूरी तरीके से तार तार हो गया है।
सवाल ईडी को पूछना है arvind kejriwal से, मगर arvind kejriwal ने चिट्ठी लिखकर ईडी से खुद सवाल पूछे हैं कि बताइए किस हैसियत से नोटिस भेजा, गैर कानूनी नोटिस क्यों भेजा। Kejriwal अड़े हुए हैं और बीजेपी कह रही है कि जांच की आंच से Kejriwal बच नहीं सकेंगे।
इन्होंने मुझे समन भेजे हैं। मेरे वकीलों ने मुझे बताया कि ये समन गैर कानूनी है। क्यों गैर कानूनी है? ये मैंने इनको विस्तार से लिख के भेजा है। मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानूनी है, लेकिन उन्होंने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया। इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है। इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानूनी है। क्या मुझे एक गैर कानूनी समन का पालन करना चाहिए? अगर कानूनी रूप से सही समन आएगा तो मैं पूरा सहयोग करूंगा।
Kejriwal जी का वहां जाने से बचना यह स्वतः प्रमाणित करता है कि उनको यह पता है कि वो इस जांच की आंच से बच नहीं सकते।
दो हज़ार चौबीस का चुनाव सामने है। arvind kejriwal आरोप लगा रहे हैं कि बीजेपी का मकसद उन्हें प्रचार करने से रोकना है, इसलिए वो ईडी का सहारा ले रही है, जबकि बीजेपी Kejriwal को कट्टर बेईमान बता रही है।
बीजेपी का मकसद जांच करना तो है ही नहीं, इनका मकसद तो लोकसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है। ठीक लोकसभा चुनाव के पहले इन्होंने मुझे समन भेजा है। क्यों? इस जांच को चलते दो साल हो गए, अभी ठीक लोकसभा चुनाव के पहले मुझे क्यों बुलाया जा रहा है?
राजनीति में आने से पहले श्रीमान arvind kejriwal जी ईमानदारी की बड़ी बड़ी बातें करते थे। आज कट्टर बेईमान के रूप में arvind kejriwal और उनकी सरकार साबित हुई है। एक के बाद दूसरा घोटाला आया है।
arvind kejriwal से जिस शराब घोटाले मामले में पूछताछ होनी है, इसी मामले में पूर्व डिप्टी सीएम मनीष सिसोदिया और सांसद संजय सिंह जेल में हैं। Kejriwal कहते हैं कि उन्होंने बीजेपी नहीं ज्वाइन किया, इसीलिए जेल में हैं।
जो इनकी पार्टी में नहीं जाता वो जेल जाता है। आज मनीष सिसोदिया, संजय सिंह और विजय नायर इसलिए जेल में नहीं है कि उन्होंने भ्रष्टाचार किया है, वो इसलिए जेल में है क्योंकि उन्होंने बीजेपी में शामिल होने से इंकार कर दिया है।
लेकिन Kejriwal साहब शराब घोटाले में करोड़ों रुपए डकार जाएंगे जनता के, जो जनता के विकास का पैसा सरकार के पास आना चाहिए था वो कमीशन को पांच परसेंट से बारह परसेंट बढ़ाकर और शराब के ठेकेदारों को दिलवा दिया गया। उसमें से आधा पैसा खुद खा गए, करोड़ों का घोटाला कर लिया।
arvind kejriwal ने अपने तेवर दिखा दिए हैं। अब सवाल यह है कि आगे क्या होगा।
दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal ने अपने तेवर साफ कर दिए हैं। एक तरफ वो कथाकथित शराब घोटाले को फर्जी बता रहे हैं, तो वहीं ईडी के समन को गैर कानूनी। लेकिन अब सवाल ये उठता है कि आम आदमी पार्टी और arvind kejriwal का अगला कदम क्या होगा। अगर ईडी arvind kejriwal को चौथा समन भेजती है और उस समन में वो सवाल नहीं होते हैं जिनकी मांग arvind kejriwal ने की है, तो जाहिर है कि arvind kejriwal ईडी की अगली पूछताछ में भी शामिल नहीं होंगे।
Kejriwal की पार्टी के नेता सुबह से ही आरोप लगा रहे थे कि आज ईडी Kejriwal के घर पर छापेमारी करने वाली है। छापेमारी तो नहीं हुई। अब आम आदमी पार्टी कह रही है कि ईडी दो एक रोज में Kejriwal को गिरफ्तार करने वाली है।
ईडी ये कह रही है हम आज arvind kejriwal को गिरफ्तार नहीं करेंगे सोर्सेज के मामले से, सोर्सेज के हवाले से। ये तो नहीं कह रहे कि हम arvind kejriwal को गिरफ्तार नहीं करेंगे, हम सिर्फ पूछताछ करेंगे, कह रही है ईडी। कह रहा है उनका कोई सोर्स। आज तो वैसे भी नहीं कर सकते क्योंकि सुबह सात बजे आना था, आपका खेल खुल गया। अब तो कल करोगे, परसों करोगे, नरसों करोगे।
जैसे जैसे चुनाव नजदीक आ रहा है, वैसे वैसे शराब घोटाले का मुद्दा गर्म होता जा रहा है। मगर सवाल यही है कि क्या अगले नोटिस पर Kejriwal पूछताछ के लिए जाएंगे या फिर ईडी उन पर कार्रवाई करेगी। अमित भारद्वाज के साथ पंकज जैन, दिल्ली, aaj tak.